खरगोन शहर में हुई हिंसा के बाद लगे कर्फ्यू के 13 दिन कर्फ्यू में 9 घंटे की लंबी धिल दी गई है जिसके बाद अब जन जीवन पटरी पर लोटता नजर आ रहा है आज सुबा 8 बजे से शाम 5 बजे तक धिल दी गई है दील के दोरान सभी प्रकार की दुकाने खोलने की साथ साथ बैंक और पोस्ट आफिस भी चालू रहे लेकिन दील के दोरान पैट्रोल पंप और केरोसिन की सप्लाई पर रोक रही वहीं क्रशी उपश मंडी भी बंद रही जबकि धार्मिक स्थल भी बंद रहे वहीं यातरी बसों के आवा गमन पर भी पूर्ण रूप से प्रतिबंद लगाया है जिससे बस स्टेंड भी सुनसान पड़ा हुआ है प्रसासन का ये निर्नाई उस वर्ग के लिए बड़ी रहत देने वाला है जो मजदूरी कर अपना जीवन यापन करते हैं लेकिन मजदूरों की पीड़ा है कि उन्हें काम नहीं मिल रहा आज नौ घंटे की धिल मिलने के बाद बड़ी संख्या में मजदूरवर्ग घर से निकल कर काम की तलाश में बाजार में पहुँचे लेकिन इका दुका मजदूरों को ही काम मिल पाया मजदूरों का कहना है कि उनकी रोजी रोटी का साधन सिर्फ मजदूरी ही है ऐसे में अब घर परिवार चलाना भी मुश्किल साबित हो रहा है वहीं अनाज मंडी भी बंध होने से किसानों के साथ साथवयापारियों को भी नुकसान उठाना पड़ रहा है वर्तमान में गेहू का सीजन चल रहा है ऐसे में मंडी 13 दिन से बंद है जिससे मंडी प्रसासन को भी राज्यसो की हानी हो रही है खरगाउन से जैनत गुपता की रिपोर्ट परवाच प्रवार के से चल रहा है अभी केसा चल रहा है जा और दो नहीं से आपमकी रहा है क्या कहने चाहिए आप यहां पहुंचीं क्या कहने चाहिए क्या कहई शला को सब्सक्राइब कि शुश्ट के लिया काम करते हैंहेट क्षाज एbes लिए पर गदकता है जिए जिए पर आपऊ कोनल नेको कई लाप अट साथ कि पहले भी एक अधर सृ नहीं करतें हैं जिए क्या काम इस नाम है अफका हैराना मेरा नम सप्काहु हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे टेल आइपोन को दबाना बिल्कुल भी ना भुले